इस इओ यानि के सर्च इंजिन ऑप्टिमाजेशन डीजी स्किल्स के इस प्लैटफॉर्म पे आप सर्च इंजिन ऑप्टिमाजेशन पे एक अलग से कोर्स फुल फ्लेच पढ़ेंगे लेकिन इस सेशन के अंदर मैं आपको जिनेरिकली और ब्रॉडली SEO के बारे में थोड़ा से बताऊंगा कि SEO है क्या और कब कब हमें SEO की जरुरत पढ़ती है और यूज करना चाहिए और इसके फ़वायत क्या क्या है लेकिन सबसे पहले ब्रीफली जरा नज़र डालती है कि सर्च इंजिन आप्टिमाजेशन तरह रकीकत है क्या चीज़ से एक टेकनिकल सी टर्म है और हमें से अक्सर जो इस टर्म को नहीं जानते हैं हमेशा कन्फ्यूज हो जाते हैं कि भाई यह तो बड़ी कोई टेकनिकल टर्म है और हम ना इसको कर सकते हैं ना इसको पढ़ने की जूरत है ना इसको समझने की जूरत है ऐसी कोई बात नहीं है SEO is a simple thing जब भी कोई यूजर सर्च कर रहा होता है किसी की वर्ड को तो जो वेबसाइट उसके सामने अपीर हो रही होती है और गैनिकली एक तो होती ना एड्स जो हमने पहले Google AdWords में पढ़ी जिसमें PPC का कॉंसर्ट यूज होता है पेपर क्लिक का तो SEO और PPC में फरक इतना है कि SEO है और गैनिक तरीके से यूजर को अपनी वेबसाइट को दिखाना जबके पेपर क्लिक या PPC जो होती है जो Google AdWords के तरह हम करते हैं उसमें आप पेड तरीके से अपनी वेबसाइट ये अपना पेज यूजर तक पहुंचा रहे होते हैं अब जब कंपैरिजन हो रहा होता है SEO और PPC का तो अकसर लोग है कहते हैं कि SEO is actually better than PPC और Google AdWords पर पैसे जाय करने से बजाए आप एक अच्छा SEO का करने वाला बंदा ढूंड लें और वो search engine optimization करके आपकी website को tweak करके आपके result automatically organic तरीके से main page के ओपर ले आएगा या first ranking अंदर लेएगा बात उनकी भी ठीक है लेकिन मेरा आपको as a digital marketer ये suggestion है कि आपने दोनों चीजों को hand in hand लेके चलना है जहां organic search is important है वहाँ add oriented यानि paid search is be important है जब आपने SEO सही तरीके से कर लिया आपने you have cracked the nut किस तरीके से SEO करना है अपनी website का तो automatically आपकी reach भी बढ़ी होगी और आपका page main page पे आ रहाँ होगा अक्सर जब भी हम कोई चीज़ सर्च करते हैं तो ज़रा गोर कीजिए हम सबसे पहले उन websites पे क्लिक करते हैं जो पहले page पे होती हैं और बिलकुर top पे आ रही होती हैं अब उस top page पे और top rank पे पहुंचने के लिए जो companies हैं they have to spend a lot of time and a lot of energy in order to reach over there तो जिस तरह मैंने कहां के paper click भी आप यूज़ की जिए और SEO की power को भी यूज़ की जिए SEO आपकी website को most credible बनाता है यानिके आपकी website becomes the most relevant in the searches जब भी कोई keyword search कर रहा है तो चुक्के आपकी website organically वहाँ appear हो रही है तो इस वज़ा से user ये समझता है कि ये most relevant website है based on my keyword research ठीक है और इसके साथ जो दूसरी चीज़ है जब आपकी website relevant होगी तो user उसको click भी करेगा तो SEO को दूसरा फाइदा क्या हो गया कि most relevant तो ही है लेकिन साथ साथ most clicked website भी बनती जा रही है again it is all for free तो paper click में आप pay करके वो काम करवा रहे हैं जब भी search engine optimization की power को use करके आप ये तमाम चीज़ें फ्री के अंदर करें यानि के organic तरीके से करें इसके लाव़ जरा थोड़ सी नजर डालते हैं कि चंद और मजीद benefits क्या क्या हो सकते है SEO के सबसे पहले और सबसे बड़ा benefit ये कि कुछ लोग हमें से ऐसे हैं कि जिनको ads पसंद नहीं है आप अपने जरा गौर कीजिए कि आप मैश देख रहे हैं TV पे बैठे दिर्मयान में ads चलना शुरू हो जाती है बेशेक वो आपकी फेवरिट प्रॉडट्ट की ad हो लेकिन अकसर यह होता है कि आपको ads पसंद नहीं आती है इसी तरीके से इसी तरह के लोग digital environment में भी exist करते हैं जिनको ads पसंद नहीं होती है तो जब भी आपको चीज़ टाइप करते हैं और ad उपर अपीर हो रही होती है तो हमें से ऐसे ऐसे लोग हैं कि जो उन ads को देख कर कहते हैं कि भाई इस पर तो मैंने क्लिक नहीं करना ads पसंद नहीं हैं वो आपकी website को again most relevant भी समझेंगे और most credible भी समझेंगे और फिर आपकी website पर click करेंगे दूसरा बड़ा benefit SEO का है long term value आपने invest कर दिया SEO के अंदर time लगाया technical knowledge गेन किया नॉन टेक्निकल गेन किया दोस्तों से पूछा खुद learn किया लेकिन जब आपने एक website को ranking result के अंदर top पे लाके छोड़ दिया तो वहां stay करती है कुछ हरसा it doesn't go down again in ranking and searches ज्यादा जल्दी तो वह value है over the period of long term जो है वह achieve होना शुरू हो जाती है अब यहां आकर अगर आप अपनी website को update करना छोड़ देते हैं या SEO को नहीं embed कर रहे हो तो on a regular basis तो फिर eventually आपकी website जो है वो ranking में गिरेगी लेकिन for a longer period of time आपकी website appear हो रही होती है top researches के अंदर और जब भी कोई keyword type करता है तो आपकी website के सामने appear होती है अचा इससे आगे चलके देखें तो अगला जो main point जो मेरे नज़ी बड़ा important SEO का है वो ही के branding में आपको बहुत help करता है again जब आपकी website top पे appear होगी तो क्या होगा लोग ज़्यादा आपकी website पे click करेंगे लोग आपकी website पे ज़्यादा click करेंगे तो आपका brand जो भी आपका brand जिस मर्जी product का है वो relevant बनता जाएगा इसी तरह जब भी कोई automatically तरीके से search करेगा for instance टी-shirt की तो the Google basically shows that particular website on top कि जिसकी credibility SEO की power ये तमाम चीज़ें बिलकुल ठीक है और उस particular website के top पे होने के वज़जा से credibility चुंके बढ़ रही है तो branding power भी जो है बड़ी strong होती जाएगी last के अंदे दोस्तो pay-per-click versus SEO इन दोनों मेंसे आपको as a digital market किस पे focus करना चाहिए ये बहुत बड़ी debate है search engine optimization is not easy it is hard work pay-per-click जो है वो it's convenient also yes you do pay लेकिन आपका वो तमाम जो objectives हैं वो achieve कर पाती है तो आपने SEO को भी साथ लेके चलना है pay-per-click को भी साथ लेके चलना है DJ skills का course जो है search engine optimization का है उसको आपने गौर से देना है और गौर से पढ़ना है ताके आपके पास search engine optimization की technical skill भी आजए और ये काम भी आप अपने तोर पे खुद घर पे बैटके करना शुरू कर दे